जुड़ चुके हैं The Earth News के साथ और मैं हूं आपके साथ रोमी केरनी। और Sopore encounter से एक बड़ा अपडेट सामने आ रहा है कि तीनों आतंकियों को मार गिराया गया है। जी हां, जिस तरीके से आज सुबह Sopore के एक गांव में encounter शुरू होता है और उसके बाद जैसे ही आ, मोर्चा संभालते ही सुरक्षा बलों ने पहला आतंकी ढेर किया और अब ये सूचना मिल रही है कि तीन आतंकियों को ढेर कर दिया गया है। और इस पर IGP विजय कुमार की बात करें, यानी कि IGP Kashmir विजय कुमार की बात करें तो उनकी तरफ से कहा गया है कि अब तक अगर पूरे बात की जाए, यानी कि साल के अब तक की बात की जाए तो इस पूरे साल में, यानी कि इस महीने तक की बात की जाए तो एक सौ एक आतंकियों का खात्मा कर दिया गया है। आपको बता दें कि लगातार जो है सुबह से ही देखने को मिल रहा था कि सुरक्षा बल जो हैं वो डटे हुए थे और कड़ा मुकाबला जो है वो किया जा रहा था और कोशिश की जा रही थी जल्द से जल्द तीनों आतंकियों को मार गिराया जाए। इलाके में ऐसी सूचना मिली थी कि जो ये इलाका है Sopore का, इस इलाके में जो है कुछ आतंकी छिपे हो सकते हैं, जिसके बाद वहां पर कॉर्डन और सर्च ऑपरेशन चलाया गया था, जो कि ये पूरा पुलिस, आर्मी की बावन आरआर, सीआरपीएफ की एक सौ सतहत्तर, एक सौ उन्यासी और बानवे जो बटालियन है उसके द्वारा कॉर्डन किया गया, सर्च ऑपरेशन चलाया गया। और जब आतंकियों ने खुद को घिरा पाया तो उनकी तरफ से जो है बौखलाहट में फायर शुरू कर दिया गया था और मोर्चा संभालते ही सुरक्षा बलों ने पहले आतंकी को ढेर किया और इसके बाद जो है एक और आतंकी को ढेर किया गया और अब जो ये टोल है तीन पर पहुंच गया है और अभी भी इलाके में ये ऑपरेशन जो है वो जारी है। लगातार इलाके में जो है सर्च के साथ साथ जो है फायर की आवाज़ जो है वो सुनाई दे रही है और उम्मीद की जा रही है कि अगर और आतंकी वहां पर छिपे हैं तो उन्हें भी जल्द से जल्द ढेर कर दिया जाए। साथ ही साथ जो है ये बताया जा रहा है Kashmir जोन जो ट्विटर हैंडल है उसके द्वारा ये इस पर इंफॉर्मेशन दी गई है कि टोटल जो है तीन आतंकियों को अब तक ढेर कर दिया गया है और इसके साथ साथ वहां से कुछ आर्म्स एंड एम्यूनिशंस भी जो हैं बरामद किए गए हैं। क्या क्या मालूम हुआ है वो अभी नहीं चला है और साथ ही साथ उन्होंने ये जानकारी भी दी है कि ऑपरेशन जो है वो ओवर कर दिया गया है। इस पर जिस तरीके से अगर बात करें तो विजय कुमार यानी कि IGP विजय कुमार ने यह बयान दिया है कि पुलिस, आर्मी और सीआरपीएफ के कलेक्टिव एफर्ट्स की वजह से अगर बात की जाए तो अब तक पूरे Kashmir से एक सौ एक आतंकियों का सफाया किया गया है और एक बड़ी कामयाबी के तौर पर देखा जा रहा है। और वहीं अगर बात करें तो इलाके में इस encounter की वजह से कोई अफवाह ना फैले, कोई भी ऐसी जो सूचना है गलत सूचना बाहर ना पहुंचे, इसके चलते जो है इलाके में इंटरनेट सेवा को सस्पेंड किया गया था। साथ ही साथ श्रीनगर यानी कि बारामूला से श्रीनगर जाने वाली जो ट्रेन थी, यानी कि श्रीनगर और बारामूला के बीच में चलने वाली ट्रेन को भी सस्पेंड किया गया था। और अब जो है प्रिकॉशनरी मेजर से तो अब उम्मीद यही है कि जल्द ही वो जो सारी सस्पेंडेड सेवाएं हैं उन्हें भी जो है खोल दिया जाएगा। पर एक बड़े कामयाबी के तौर पर देखा जा सकता है क्योंकि एक सौ एक पर जो है आतंकियों के खात्मे का आंकड़ा जो है पहुंच रहा है। जल्द ही एक नया Kashmir देखने को मिलेगा, जल्द ही एक वो Kashmir देखने को मिलेगा जो आतंकवाद मुक्त होगा। इस अपडेट में बस इतना ही। जुड़े रहें The Earth News के साथ।